कैसे हैं आप सभी लोग मुझे उमीद है कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे अपना और अपनी फैमिली का ख्याल लख रहे होंगे घर से बार नहीं निकलना है प्लीज इस्टे अट होम और बी सेफ घर पे रहकर ही पढ़ाई करें और मैं आप लोगों के लिए कोशन नी आएंगे यह मेरा मादा है आपसे तो टाइम स्पीड डाइन डिस्टेंस हम लोग कर रहे थे जिसमें दो पार्ट में आप लोगों को बता चुगा था average speed बता चुका था दूसरा मैं आपको बता चुका था कि ratio का क्या खेल है time का ratio क्या होगा distance का क्या होगा speed का क्या होगा और कैसे changes आएंगे तो आज हमारा part 3 होने वाला है यह कुल मिलाकर सेभी की जब से मैंने revision series start की है 10th lecture है और अगर आपको यह lecture अच्छा लगे तो please like करें कराने वालों और concept रहेगा late और early का जो की direct question आते हैं आपके exam में ठीक है shortcut भी बताऊंगा basic बताऊंगा formula बताऊंगा सब बताऊंगा तो students एक बात और note कर लेते हैं कि CB के जितने भी course है do tap के उन सब पे ही 30% discount चला हुआ है 30% और 30% discount अवेल करने के लिए आपको जो coupon code use करना है वो है CB 30% ठीक है कोई space नहीं होगा CB के सारे letter capital होंगे 30% अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रही course purchase करने में या course purchase कर चुके हो उसमें कोई problem आ रही है नहीं चलना है कोई भी problem है तो आप call कर सकते 8146207241 पर दूसरा आपको पता है कि आज का lockdown की इस्तिती है और कोई घर से बाहर नहीं निकल सकता है तो हम लोग भी घर से ही आप लोगों के लिए वीडियो बना रहे हैं तो background पर कुछ आवाज आ सकती है bike की, car की, truck की यह इस तरह की कुछ भी तो उन्हें please ignore कर दे और सिर्फ अपना focus रखे जो चीज में आपको पढ़ा रहा हूँ आगे बढ़ने से पहले मैं एक बार 2019 की result आप लोगों को बता देना चाहता हूँ एड़ूटब आपने बहुत शानदा result दिया है 2019 में नबाट ग्रेड है 2019 25 selection out of 41 seats और यह बिल्कुल real selection है इसमें हमने कुछ भी add या subtract नहीं किया है भाई जितने हमारे genuine selection है जितने student का data हमारे पास है वो ही आप लोगों को हम यहां पर show कर रहे है नबाट ग्रेड भी 2019 में 4 selection हुए out of 8 RBI grade भी आपको पता है कि final result अभी तक नहीं आया है अभी इंटर्व्यूस ही चले हुए थे तो 215 प्लस कोल्स है इंटर्व्यू की जो के edutab के student थे 215 तो मतलब एक अच्छा खासा selection rate यहां पर भी रहने वाला है एक बार फिर 30% discount है CB के सभी courses पर ठीक है coupon code है CB30 चलिए start करते और question से ही समझना start करते हैं चीजों को चलिए students अभी तक जो हमने question किये हैं वो question थे मैं question पढ़ने से पहले एक चीज बताना चाहूंगा अभी तक जो हमने question किये वो time constant के उपर थे सारे अब जो हम question करने वाले हैं वो distance constant के उपर बेस रहेंगे ठीक है मतलब यह चीज मैं मेरे पास है जिनका ratio 2 ratio 3 है और मैं आपसे पूछना चाहूं कि मुझे बताइए कि time का ratio क्या होगा तो आप कहेंगे sir time का ratio 3 is to 2 होगा यही तो आप कहेंगे ना तो अब हम लोग question करने वाले है distance constant या तो इसे distance constant का नाम आप दे सकते हैं या जो इतने भी आगे concept रहने वाले है थोड़ी देर के लिए वो उसे late और early या early और late का भी concept दिया जा सकता है यह नाम दिया जा सकता है इसे किस तरीके से वो अब हम समझते questions के through कह रहा है walking 3 by 4th of his usual speed a person is late 10 minute to get to his office find his usual time to cover the distance मतलब यह कह गया है कि एक बंदा अपनी original speed का 3 by 4 चलने लगे तो जहां उसे जाना है वाँ जाने में मतलब office पहुचने में 10 minute वो क्या हो जाएगा लेट हो जाएगा तो लेट word use हुआ है यहां पर और जाना office ही है मतलब distance constant है उसकी तो अमारी approach क्या रहेगी क्या find out करने के लिए यूजवल टाइम find out करने के लिए तो मतलब मैं कह सकता हूँ कि speed का ratio क्या बनने वाला यहां पर अब धियान से बात को समझे कि speed का ratio क्या बनने वाला है तो मैं कह सकता हूँ कि पहले अगर उसकी speed 4 थी, तो अब कितनी कर दी उसने? 3. तो speed कर रेशयो क्या बन जाएगा बच्चो? 4 is to 3. अगर ये speed कर रेशयो बनेगा तो बच्चे time कर रेशयो क्या बनेगा यहां पर? 3 ratio 4, बिलकुल सही. मतलब पहले उसे 3 part time लग रहा था, अब उसे 4 part time लग रहा है, मतलब अब मैं देख रहा हूँ कि उसे कितना ज्यादा time लग रहा है, मतलब देखो late का मतलब जहां पर late लिखा होगा, इसका मतलब उसे time ज्यादा लग रहा है, और जहां पर early लिखा होगा, उसका मतलब उसे time कम तो यहां पर देखा मैंने कि ratio में तो 1 पार्ट जादा लग रह रहा है लिकिन minute में कितना 10 minute बात समझ में ही देन अब वैल्य ओफ यहां पर बात क्या ही हमारे समझ में कि 1 पार्ट की वैल्यू कितनी है 10 minute अगर वन पार्ट की वैल्यू 10 minute है तो original time कितना था उसका 3 था भाई original speed के नीचे ही original time आएगा तो अगर 1 part की value 10 minute है तो 3 part की value कितनी हो जाएगी 3 into 10 कितनी हो जाएगी भाई ये 30 minute हो जाएगी बताओ बास समझ में आई या नहीं कितनी हो जाएगी 30 minute और पूस्ता कि लेट होने के बाद कितना time है तब हमारा answer क्या था 10 minute बात के लिए चलिए एक और question देख लेते हैं तो question है कि walking at 7 by 8 of his usual speed a train is 10 minute late ठीक है late word use हुआ find its usual time to cover the journey मतलब आप यहाँ पर एक बास समझेए कि फिर से मैं कह सकता हूँ कि यहाँ पर distance क्या है constant है और distance constant है यह मैं कह सकता हूँ कौन सा concept लगना है late और early का concept यहाँ पर use होना है मतलब उसने अपनी original speed का कितना कर दिया 7 by 8 मतलब मैं कह सकता हूँ कि पहले अगर उसकी speed 8 part थी पहले उसकी speed 8 part थी तो अब उसकी speed 8 part थी 7 part पहले 8 part थी अब कितनी कर दी 7 part उसने कर दी अगर यह speed का ratio है तो बच्चे time का ratio क्या हो जाएगा बताइए time का ratio क्या हो जाएगा तो time का ratio कितना हो जाएगा 7th ratio 8 इतना तो आपको clear है क्योंकि पता है कि time universally proportional होगा किसके speed के मतलब पहले उसे 7 part लग रहे थे अब उसे 8 part लग रहे है time में मतलब कितना वो यहां पर time ज्यादा ले रहे है 1 part और इसी 1 part की value हमें क्या दी गई है 10 minute इस 1 part की value क्या दी गई है 10 minute अगर 1 part की value 10 minute है तो 7 part क्योंकि original time तो 7 part है तो 7 part की value कितनी हो जाएगी 70 minute मतलब originally वो कितना time ले रहे था 70 minute clear है आपको अगर late होने के बाद पूछता की बताओ late होने के बाद क्या time होआ हलागी यह पूछा नहीं है तो 10 minute इसमें और add करतेंगे तो जाएड सी बात है late होने के बाद उसे कितना time लगेगा यहां पर 80 minute लगने वाली है clear है आपको दोनों question अभी जो दो concept हमने सीखें यह क्या है हमारा distance constant next देखते है तो चलिए students एक और question इसी तरह का ले लेते हैं सबसे पहले आप इसे खुद से solve करने की कोसिस करें ठीक है तभी आपको मजा आएगा तभी पता चलेगा कि हाँ जो चीजे हम सीख रहे हैं मतलब अपनी speed को 7 by 11 decrease कर देता है यहाँ पर मैं कह सकता हूँ कि अगर उसकी पहले speed 11 थी तो वो इसे कितना कर देता है 7 यह किस चीज का रिश्वा है हमारा बच्चे यह हमारा रिश्वाया speed का आगे कह रहा है and reaches in 22 hours मतलब आज उसे पहुचने में कितना time लगा 22 hours लगे पहुचने में if we had walked at his initial speed then how much time he had saved कितना time वो save कर लेता हम से पुछा गया है मतलब एक बास सुनिये अगर speed का ratio 11 थी 7 है तो time का ratio कितना रह होगा 7 थी 11 मतलब पहले उसे 7 पार्ट लग रहे थे अब उसे 11 पार्ट लग रहे हैं तो अगर अब उसे 11 पार्ट लग रहे हैं पहुचने में जोगी 22 hours के equal है तो one part की value कितनी रही होगी बच्चे 2 hours रही होगी कितनी 2 hours और अगर one part की value 2 hours है तो initially उसे कितने पार्ट लग रहे थे मतलब अगर वो अपनी usual speed से जाता है तो उसे पहुचने में 14 hours लगते हैं लेकिन अब अगर आज उसे कितना time लगा 22 hours तो अगर वो अपनी original speed से जाता तो कितना time वो save कर लेता Time save अगर मैं यहाँ पे देखू Time save तो आज उसे लगे कितना 22 hours और अगर usual speed से जाता तो लगता 14 hours तो कितने hours वो save कर लेता 8 hours वो क्या कर लेता save यही हमसे पूछा गया है उमीद है यह चीज आपको clear हो गई होगी कि किस तरीके से हमने question को solve करना है next question लेते हैं और और कहानिया समझते है तो बच्चे question पढ़ लीजे ध्यान से same question है लेकिन थोड़ इसी calculation जादा है एक car traveling with 5x7 of his usual speed covers 42 km in 1 hours, 40 minutes and 48 seconds what is the usual speed देखो अभी क्या है कि 42 km का distance cover किया जा रहा है और यह distance cover करने में जो time लग रहा है वो time कितना है 1 hours 1 hour, 40 minutes and 48 seconds मैं क्या करता हूँ कि सब को hours में change कर लेता हूँ 1 hours तो ठीक है plus 40 minutes का मतलब है 40 by 60 hours और 48 seconds को अगर hours में change करना है तो divide by 60 into 60 यह तो clear है 1 plus क्या जाएगा 2 by 3 plus जब हम इसे total को solve करेंगे तो हमारा क्या आने वाला है यहां से बच्चे बताईए इससे अगर मैं cut करूँ तो यह पूरा 75 time चला जाएगा तो कितना आजाएगा 1 by 75 और इसे solve करके आएगा 126 by 75 hours मतलग अब वो जो है 42 km distance कवर कर लेते है कितने में 126 by 75 hours में तो अब इसकी speed कितने है speed request क्या होगा distance जो की 42 है upon time जो की 126 by 75 है यह 75 उपर चला जाएगा speed request क्या आजाएगी 42 into 75 divided by 126 यह 3 times हुआ और यह 25 times तो speed कितनी आजाएगी 25 km per hour अब इतनी speed है इसकी अभी यह original नहीं है यह अब की बात हो रही है तो इसे ने अपनी speed को कितना किया था 5 by 7 मतलब पहले अगर उसकी speed 7 थी अब कितनी कर दी थी 5 और अब ratio में तो 5 है लेकिन value में कितनी निकाली अभी हमने 25 कब आया होगा multiply by 5 करके आप इधर भी multiply by 5 कर दो तो कितना आ गया 35 मतलब उसकी usual speed जो original speed थी वो कितनी थी 35 km पर आ आप कोई यह question समझ में आया या नहीं है आगया बहुत अच्छी बात है बहुत अच्छे अच्छे questions हम लोग कर रहे हैं यह 3 questions हमने यहाँ पे लिए इसी तरह के आगे देखते हैं और किस किस तरीके question हम लोग लेने वाले हैं तो चलिए प्यारे students और अच्छा concept समझते हैं इस concept का नाम दिया गया है यह question नहीं है क्योंकि question इस concept पर आगे आएंगे कह रहे है to cover a certain distance with x km per hour and he comes back with y km per hour ठीक है if he takes t hours more to come back than go find the distance मतलब देखो question यह late और early पे ही आते है इसकी speed जब x km per hour थी तो मैं माल लेता हूँ इसे जाने में टाइम लगा t1 आया यह y km per hour की speed से आने में टाइम लगा इसे t2 लेकिन जो t2 है वो t1 से t hours जादा है मतलब मैं कह सकता हूँ कि t2 minus t1 equals to t यह given है बात समझ मैं आई नहीं और जितना गया उतना ही वापस आया है तो मैं कह देता हूँ कि distance जो है वो d है एक तरफ से दूसरी तरफ की distance कितनी है d मुझे पता है कि time equals to क्या होता है distance upon speed time equals to क्या होता है distance upon speed अब अगर पहले case के लिए देखें यहां पर t2 के लिए मैं कहूँ तो distance तो d ही cover की लेकिन कितनी speed के साथ y km पर r के साथ t1 की अगर मैं बात करूँ तो distance तो d ही cover की लेकिन कितनी speed के साथ x speed के साथ और equals to क्या आजाएगा t यह इधर जाएगा यह इधर जाएगा तो solve कर रहे है dx minus dy upon x into y equals to t बात समझ मैं ही यहां से मैं d common ले लेता हूँ अगर मैंने यहां से d common ले लिया तो क्या बचे के bracket में x minus y upon x y equals to t इतना किलिए रहे है अब इसके बाद क्या होगा कि d तो इधर रहे गया और x y इधर और यह इधर तो d equals to क्या हुआ x into y upon x minus y into t यह बात समझ मैं ही यह एक formula है हमारे पास और यह formula late और early के सारे question को solve करेगा किस तरीके से solve करेगा वो देखो इसे मैं और थोड़ा सा अच्छे तरीके से लिखता हूँ कि जब कभी भी late और early का question आएगा तो distance equals to क्या हो जाएगा x into y है उपर और x into y के है 2 speed दी गई थी उनका product है तो product of 2 speed क्या है यह product of 2 speed upon नीचे क्या x minus y मतलब difference है difference between 2 speed difference between 2 speed into यह t क्या था यह t था जाने और आने में जो time लगा है उसका difference जाने और आने में जो time लगा है यह देखो यहां पर क्या था जाने और आने में जो time लगा है उसका difference क्या है t तो यहां पर मैं लिख सकता हूँ difference between difference between arrival time difference between क्या आजाएगा arrival time काफी जाद अतर question इसी से solve होने वाले हैं, मतलब distance equals to product of two speed upon difference between two speed into difference between arrival time, देखो मैं आगे बताने वाला हूँ और भी बहुत अच्छे अच्छी चीजे लेकिन ये चीज आपको किलियर होनी चीजे तभी आगे की कहानी आपको और अच्छे से समझ में आ पाएगी, next question इसके उप को दो तरीके से कराने वाला हूँ, पहले आप इस question को ध्यान से पढ़ लीजे, ठीक है, पहला हमारा solution 1, देखते हैं लोग किस तरीके से solve करते हैं, ठीक है, a man covers a certain distance between his house and his and office on scooter, ठीक है, वो अपने घर चे ओफिस जाता है scooter पे, having an average speed of 30 km per hour, he is late by 10 minute, मतलब देखो, question ये कह रह से office 30 km per hour की speed से जाता है, तो 10 minute late हो जाता है, 10 minute late होने का मतलब है, कि 10 minute जादा लगती है, मतलब मैं मान लेता हूँ, उसका सही time था, 10 a.m., office पोँचने का मैं अपनी तरफ से एजिम करता हूँ, कि सही time था, 10 a.m., लेकि 10 minute late हो गया, तो इसका मतलब कब पोँचा होगा, 10, 10 प कहा है कि, however, with a speed of 40 km per hour, he reaches his office 5 minute earlier, मतलब क्या होगा कि जब वो लेट पोँचा, तो उसके जो मैंनेजर है, उसने कहा कि भाई क्यों लेट आया, तो अगले दिन उसने जो जो से में अपनी speed कितनी कर ली 40 km per hour, और आज वो 5 minute पहले पोँचिया, 5 minute पहले पोँचने का मतलब है क तो आज उसे 5 minute कम लगी पहुचने में, तो आज वो 10 बजे नहीं पहुचा, तो किस टाइम पहुचा, आज वो पहुचा 9.55 पहुचा पहले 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 पहुचने का मतलब तो यही हुआ ना, कि आज किस टाइम पहुचा 9.55 पहुचा और अब क्या किया है, find the distance between his house and office, मतल sequence to क्या होता है, speed into time होता है, अब मैं से पहले ratio के help से करूँगा, जो कि हम लोग अभी तक करते आए हैं, पहले speed कितनी थी, 30, अब speed कितनी है, 40, अगर मैं speed के ratio की बात करूँ यहां पर, क्योंकि our distance to constant है न, speed का ratio पहले 30 थी, अब 40 थी, speed का ratio कितना है, 3 is to 4, इतना तो clear है, अगर यह speed का ratio है, और time, distance constant है, तो time का ratio क्या बनेगा बच्चे, 4 ratio 3, कितना बनेगा, 4 ratio 3, मतलब पहले उसे 4 पार्ट लग रहे थे, अब उसे 3 पार्ट लग रहे हैं, मतलब यहां पर time कितन reduce हुआ, time reduce हुआ, 1, लेकिन minute में कितना reduce हुआ, मतलब देखो, पहले वो पहुच रहा था, 10 बच के 10 minute पे, आज पहुच रहे है, 9.55 पे, मतलब जो time का difference है, वो कितना है, 15 minute, बात समझ में आई या नही आई, किलिया रहे यह बात, मतलब 15 minute का difference आएगा, क्योंकि 10 minute लेट और 5 minute early, तो difference कितने काएगा, 15 minute का, value of 1 part equals to 15 minute, then value of 4 part equals to 60 minute, किलिया रहे बात, and the value of 3 part equals to 45 minute, इतना तो आपको समझ में आई गया, मतलब कहने का यह है, कि अम मुझे time पता चल गया, और speed मेरे पास है, मतलब देखो, अगर मैं 30 km per hour की speed से चलता, तो total मुझे 60 minute लगनी थी, पहुच अगर मैं 40 km per hour की speed से चलता, तो ओफिस पहुचने में कितना टाइम लगेगा, 45 km per hour लगेगा, और मुझे पता है, distance equals to speed into time, अगर मैं speed 30 km per hour लेके चलूँगा, तो time कितना आएगा, 60 minute, तो इसका मतलब distance 30 km per hour, और time is 60 minute, लेकिन इसे आर में चेंज करेंगे, क्योंकि बात किलो किलियर है, या अगर मैं 40 km per hour लेके चलूँगा, तो यह हुआ मेरा 40 into, यह क्या दिया हुआ है, मुझे time कितना है, 45 minute, तो यहां पर लेलूँगा, मैं 45 minute, लेकिन बात hours में है, तो divide by 60, अगर मैं इसे solve करूँगा, तब भी मेरा कितना हैगा, 30 km, यह बताओ पहले बास समझ मे है या नही है, वो ही मैंने speed का ratio लिख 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 चलिए देखते हैं इसका दूसरा concept तो चलिए बच्चों इसी question का हम दूसरा concept अभि यहां पर समझते हैं कि दूसरा concept क्या है तो question तो आपने पढ़ी लिया और आपको याद भी हो गया होगा तो क्यारे देखो कि अगर वो 30 km पर आर के स्पीड से चलता था तो पहुंचने में कहां पहुंचने में आफिस पहुंचने में वो क्या हो रहा था टैन मिनेट लेट हो रहा था टैन मिनेट लेट ठीक है और अगर फोटी किलो मिटर पर आर की स्पीड से चलता तो पहुंचने में क्या होता फाइफ मिनेट लेस्ट आएगा तो मैं यूज करने वाला हूं distance equals to product of two speed तो two speed का product 13 to 40 upon difference between two speed कितना है 10 into difference between arrival time तो difference between arrival time अभी हमने पता किया कितना था 15 minute और 15 minute का मतलब बात तो kilometer पर hour में हो रही है 15 minute का मतलब हमें पता है कितना होता है 1 by 4 hour तो मैं यहां पर क्या पुट कर दूँगा 1 by 4 और इसे भी solve करके मेरा कितना answer आने वाला है 30 kilometer कुछ करना ही नहीं है मतलब direct answer आ जाएगा क्या use करके distance equals to product of two speed s1 into s2 upon difference between two speed ठीक है into difference between arrival time इस चीज को मैं बार बार इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आगे इसी से बहुत सारे question solve होने हैं आप देख लीजे दूसरा question इससे next question पर चलते हैं अब तो बच्चे next question देखो क्या है two cars run a place at a speed of 45 km per hour and 60 km per hour if the second car takes five hour अब की बार बात आर में हुई है ना की minute में five hour less than the first for the journey find the length of journey अब एक बार बता हो मतलब जो दूसरी कार है वो पहली कार से पांच घंटे कम ले रही है तो हमें length बताना है मतलब distance बताना है time कितना आ जाएगा five क्योंकि पांच घंटे का ही difference आने वाला है यह बात समझ में आई ना अब मैं अगर cut करू तो यह गया three times three into a 50 5 15 into 60 कितना हुआ मेरा 900 km answer कितना आ गया 900 km आपको बात समझ में ही बहुत आसान कोश्यन है बहुत ही आसान बन गया अभी यह direct question solve हो जाता है वर्णा इसका दूसरा मैथड़ा मैं क्या करना पड़ था कि अगर speed की मैं बात करूं तो speed का ratio कितना बनने वाला है 45 ratio 60 ठीक है यह मैं कह सकता हूँ कितना बनने वाला है 3 ratio 4 15 से कट कर दिया दोनों तरफ तो time का ratio कितना बनता भाई 4 ratio 3 कितना बनता 4 ratio 3 तो यहां पर मैं देख रहा हूँ कि time का difference ratio में तो 1 है और r में कितना है 5 r बास समझ में तो 1 की value 5 r से तो 4 की value कितनी आ जाएगी बच्चे 12 r सा जाएगी या नहीं आ जाएगी और 3 की value कितनी आ जाएगी बच्चे 15 r सा जाएगी मतलब जब उसकी speed 45 km per r थी तो उसे जाने में कितना time लगा 20 गंटे और जब उसकी speed 60 km per r है तो जाने में कितना time लगा 15 गंटे तो मुझे पता है कि distance request to क्या होता है speed into time ये मैं आपको normal method बता रहा हूँ तो speed अगर मैं 45 लेके चलता हूँ तो time कितना लगता है 20 और speed कितनी होगी 45 ये मैंने आगे पीछे लिख दे उससे confuse नहीं होना तो कितना आ जाएगा 900 km किलिया रहे ये बात तो question solve करना ज्यादा tough काम नहीं है लेकिन अगर हम करें जल्दी किससे करना है तो जल्दी हमारा होगा product of two speed upon difference between two speed into difference between arrival time next question देखते है next question क्या है when a child goes to school at a speed of five kilometer per hour he reaches six minute late मतलब जब उसकी क्या होती है five kilometer per hour से चलता है बच्चा अपने school के लिए तो वो क्या हो जाता है six minutes late हो जाता है यह लिखा गया साफ साफ यह मतलब six minute उसे जञादा लगती है लेकिन जब और उसकी speed six kilometer पर hour होती है जब उसकी speed कितनी होती है six kilometer पर hour तो भच्चे क्या हो रहे उसे छे minute early बात समझ में है ना मतलब six minute उसे less लगते है लेस लिख दे तो मैं या अरली उससे कोई फरक नहीं पड़ता find the distance between his home and school अब एक बार बताओ बच्चे कौन सा तरीका यूज़ करोंगे यहां पर बताओ तो मैं तो एक तरीका यूज़ करने वाला हूँ कि by distance equals to product of two speed five into six upon difference between two speed into difference between arrival time तो देखो six minutes late और six minutes early तो difference कितने का आएगा 12 minute का यह तो बात आप समझी गए ना और 12 minute का मतलब कितना हूँ वन बाए five hour बास समझ में आई तो यहां पर मैं क्या पुट करूँगा one by five इस five से five कट जाएगा तो आंसर कितना आजाएगा मेरा six kilometer कितना आंसर आजाएगा six kilometer बदाओ clear product of two speed से clear है ना देखो एक late है और एक early है तो difference कितना आएगा 12 minute कहीं लोग कहते हैं कि sir six 606 का difference zero आएगा अभी बताया था मैंने late होने का मतलब 10 बज के 6 minute में कह सकता हूं गर 10 बजे सही टाइम पर पहुंचना था और early का मतलब 9 45 और इन दोनों में का difference देखेंगे तो कितना आएगा 12 minute का आएगा और नहीं आएगा clear है ना चलिए यह question भी आपको समझ में करेंगे खुझ से तो पता चलेगा कि यह अच्छा कोशन है काफी कह रहा है मैं रूंस एट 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 टैन किलो मीटर पर आर दैन ही अराइव एट सर्टेन प्लेस एट वन पीम मतलब कोशन यह है कि अगर टैन किलो मीटर पर आर कि सपीड से चलता है तो वन पीम पे पहुंचाता है यहां पहुंचेंगा His speed by 5 km per hour. मतलब 10 तो थी 5 और बढ़ा रहा है. मतलब अगर अपनी speed कितनी कर दे अब 15 km per hour कर देता है. तो अब किस टाइम पे पहुँच जाता है? 11 a.m. पे. मतलब speed बढ़ा दी तो जाहर सी बात जल्दी पहुँच जाएगा. अब question ये. At what speed must he run to get there at 12 p.m.? तो ये जानना चाता है कि अगर भाई वो महाँ पे 12 p.m. पे पहुच ना चाता है तो उसकी speed क्या रहनी चाहिए? और मुझे पता है कि speed equals to क्या होता है? Distance upon time. तो एक तो मुझे distance निकालना है और एक मुझे time निकालना है तभी क्या पाएगी? Speed. चलिए देखो जब 10 km पर आ रहे है तो 1 p.m. और जब 15 km पर आ रहे है तो 11 a.m. मतलब आप यहाँ पर देखो कितने का difference आ रहे है? 2 hours का difference आ रहे है या नहीं आ रहे है? तो मैं क्या यूज़ करूँगा कि distance equals to product of 2 speed मतलब 10 into 15 upon difference between 2 speed into difference between arrival time. clear? और यह कट हो जाएगा 2 times और यहाँ से मेरी जो distance आ जाएगी वो क्या आ जाएगी? 60 km. क्या आ गई? 60 km. मतलब एक बास सुनो, question यह है कि जब वो 60 km कितने की speed से चलता है? 10 km पर आर की speed से चलता है. तो किस time पर पहुंचता है वहाँ पर? 1 p.m. यह दिया हुआ है किस time पर पहुंचता है? 1 p.m. पर. मतलब एक बास सुनो, अगर वो 10 km पर आर की speed से कितनी दूर जाता है? 60 km जाता है. तो उसे total कितना time लगना चाहिए? total कितना लगना चाहिए? 10 km पर आर की speed से 60 km. total time लगना चाहिए 6R. मतलब क्या हुआ? कि यह बंदा यहां से चला और यहां तक पहुंच गया 6R में. कितने में? 6R में. और यहां पर यह पहुंचा 1 p.m. पर. तो इसका मतलब यहां पर किस time पर आओगा वो? इसमें से अगर मैं 6R माइनस कर दूँ वापस आने के लिए तो इसका मतलब कितना आ जाएगा? 5 a.m. बास समझ मैं ही? इसका मतलब वो अपनी journey start करता है 5 a.m. पर. किस time start करता है? 5 a.m. पर. और उसे 12 p.m. पर पहुंचना है. मतलब वो आज सिर्फ कितना time चलना चाता है? 5 hours चलना चाता है. आज कितना चलना चाता है? 5 hours चलना चाता है. कितनी दूर चलना चाता है 5 hours? 60 km. तो इसका मतलब उसकी speed क्या रही होगी? 60 divided by 5. तो उसे कितनी speed से चलना पड़ेगा? 12 km पर hour. ये question बहुत अच्छा था भाई. बास समझ में आई या नहीं आई? मतलब हमें ये निकालना भी तो है कि कितना time लगएगा? बास समझ में और उसके लिए 12 p.m. पर पहुंचना है. लेकिन ये निकालना पड़ेगा कि किस time पर वहाँ से चला था? किलियर है ना आपको? सब कुछ. चलिए students एक और शांदार सा question ले लेते हैं. ठीक है. ये उस तरह के question है. जो मैंने बताया था concept उसी से solve होने वाले ratio वाले concept सी ये question solve नहीं होंगे. ठीक है. क्या कह रहा है? A man covers a distance of 715 km at a constant speed. If the speed of the car would have been 10 km per hour more then he would have taken 2 hours less to cover the same distance. What is the original speed of the car? कोशन पढ़िये ध्यान से एक या दो बार. जब तक ध्यान से नहीं पढ़ेंगे ये कोशन उतने अच्छे समझ में नहीं आएगा. तो कोशन यह है कि भाई, एक बंदे ने जो distance cover करनी है, वो cover करनी है 715 km. इतना distance cover करना है. अब इसके बाद कह रहा है कि उसकी 10 km per hour क्या कर दे? increase. इतनी उसने अपनी speed कर दी. तो उसे जहां पहुचना था, वहां पहुचने में अब T time नहीं लगेगा. इससे तो 2 घंटे कम लगेगे तो कितना time लगेगा? T minus 2 hours. इतना किलियर आपको. और जानना चाहता है find the original speed. मतलब किसकी value जानना चाहता है? S की value ज 715. देखो यह भी तो late और early का ही question है. तो इसलिए हमारा वही use zone at distance equals to product of 2 speed. एक speed S थी. दूसरी कितनी थी? S plus 10. upon difference between 2 speed. कितनी हो जाएगी 10? भाई 10 km पर आ रही तो बढ़ा ही है. into difference between arrival time. difference between arrival time कितना है? 2 hours less. देखो यह तो लिखा गया है 2 hours less. बास समझ में आई ना? तो यह की multiply हो जाएगी इधर? यह हो जाएगा 5, 7, 3, 5. तो 3, 5, 7, 5 equals to S square plus 10S. इसकी S की multiply मैंने अंदर कर दी. clear? तो यहां से मेरी quadratic equation बनी S square plus 10S minus 3, 5, 7, 5. मतलब यह मेरी quadratic equation बन चुकी है यहां पे और आप लोग बता सकते हैं कि इसका answer क्या होगा? मतलब मैंने देखना है 3, 5, 7, 5 के दो ऐसे factor जिनका difference 10 है तो 3, 5, 7, 5 के दो factor क्या क्या होते हैं? एक होगा 65 और एक होगा 55 लेकिन मुझे difference होना चाहिए और plus का 10 चाहिए तो plus का 65 होगा और minus का क्या होगा? 55 होगा और हमने quadratic equation में पढ़ा हुआ है क्या पढ़ा हुआ है? क्या पढ़ा हुआ है? कि यह क्या होता है? यह सब हमने quadratic equation में पढ़ा हुआ है मतलब माइनस में कभी speed हो नहीं सकती तो इसलिए answer क्या होगा? 55 किलो मेटर पर आर तो जो original speed है 55 किलो मेटर पर आर किलियर और अगर वो जानना चाहता है find the speed during the journey मतलब later speed वो जानना चाहता तो answer मेरा इसमें 10 किलो मेटर पर आ किलियर है यह बात आपको अभी इसी के ऊपर हम काफी सारे question करने वाले हैं मैं कह रहा हूँ एक चीज याद रखो और late और early का हर एक question इससे solve हो जाएगा क्या याद करना है product of two speed upon difference between two speed into difference between arrival time और यह किसके equal होता है? यह distance के equal होता है next question तो बच्चे next question भी कुछ इसी तरह का है ध्यान से इस question को पढ़िए और फिर हम लोग देखते हैं कि क्या है? चलिए कह रहा है an aeroplane starts one hour later than its scheduled time मतलब क्या हुआ कि वो one hour late हो चुकी है जो उसका time था उससे from a place 1200 km away from its destination देखो कह रहा है कि भाई इसे 1200 km जाना था 1200 km और यह already one hour क्या हो चुकी है? लेट हो चुकी है चलिए यह भी late or early का question इतना तो आपको पता ही चल गया होगा आगे कह रहा है to reach the destination at the scheduled time the pilot had increased the speed of 200 km per hour मतलब अगर उसकी speed पहले 10 km per hour थी तो लेकिन अब उसे क्या करना पड़ता है? कि speed को क्या करना पड़ता है? S plus 200 km per hour करना पड़ता है clear? आगे what was the speed of the aeroplane per hour in the normal case? Normal case में जानना चाता है कि aeroplane की speed क्या रही होगी normal case का मतलब है कि original speed यह जानना चाता है और आप इसकी original speed कैसे बता सकते हैं मैं कहता हूँ कि पहले अगर वो सही time पर पहुंचता ठीक है लेकिन one hour late हो गए इसकी वज़े से ही उसे speed को क्या करना पड़ा? increase करना पड़ा तो फिर मैं यहाँ पर यूज़ करूंगा कि distance equals to product of two speed तो product of two speed मतलब s plus 200 s into s plus 200 upon difference between two speed कितना हो जाएगा 200 into difference between arrival time कितना है arrival time में difference कितना है? one hour का difference है अगर इसे solve करें तो कितना हो जाएगा? 24 चार बार 0 equals to is 200 की multiply इधर हो गई equals to s square plus 200 s s square plus 200 s तो अगर मैं इसे solve करूं यहाँ पर मैं इसे solve कर रहा हूं तो मेरी quadratic equation क्या बनी? s square plus 200 s minus minus क्या हो जाएगा? minus 24 चार बार 0 equals to 0 यह मेरी बनी quadratic equation अब जब यह quadratic equation बन गई तो आपको पता ही है कि इसके आगे क्या करना है? आपने इसके दो फैक्टर ऐसे देखने हैं जिनका difference क्योंकि minus का sign है कितना है? 200 तो इसके दो फैक्टर इसके दो फैक्टर क्या होंगे? जिनका difference 200 आएगा इसका एक होगा 400 और एक होगा 600 बास समझ म क्योंकि इसके product करेंगे तो यह चीज मिलेगी 400 इंटो 600 और डिफरेंस करेंगे तो क्या मिलेगा? 200 मिलेगा लेकिन plus का 200 चीए तो इसलिए plus का 600 रहोगा और minus का 400 और बच्चे मैने भी क्या बताया था कि sign क्या हो जाएगा? change sign change हो जाएगा तो plus का 400 आजाएगा और minus का क्या जाएगा 600 और minus में कभी speed होती नहीं है इसलिए जो मेरी original speed आएगी वो कितनी आएगी 400 km पर आर उमीद है यह question भी आपको clear हो गया होगा तो normal case में उसने पूचा है और फिर वोई बात मैं कहा रहा हूँ कि अगर during the journey यह जानना चाहता तो इसमें आप अपनी तरफ से कितनी speed add कर देते 200 km per hour add कर देते जो कि फिर answer हमारा कितना आजाता है 600 km per hour clear है चलिए यह question आपको समझ में आ गया है तो बहुत बढ़िया बात है आपने देखा कि क्या approach रही हमारी question solve करने की थोड़ा बहुत हमारा quadratic equation का भी use हो रहा है लेकिन question बहुत simple तरीके से solve हो जा रहे है और ए next question next question भी same ऐसा ही है जैसा अब हम नहीं किया थोड़ी सी कानी चेंज है बस वो देख लीजिए कह रहा है ए एरो प्लेइन स्टार्टी मिनेट लेट दैन ही सेडूल ताइम फ्रॉम ए प्लेस 1500 km मतलब इस एरो प्लेइन को 1500 km जाना था कितना जाना था 1500 km और यह ओल लेडी कित 30 मिनेट लेट हो चुका है 30 मिनेट इसके बाद क्या कह रहा है तो रीच इस डेस्टिनेशन एड़ दा सेडूल टाइम दा पाइलेट है टू इंक्रीज दा स्पीड बाई 250 km पर आर मतलब अब कह रहा है कि अगर वो सही टाइम पर जानना चाहता है अगर उसकी स्पीड पहल 250 km पर आर जानना चाहता है what is the speed of aeroplane per hour during the journey during the journey जानना चाहता है इसका ध्यान रखना तो मैं क्या यूज करूंगा बच्चे आपर मैं तो वह यूज करने वाला हूं कि distance equals to क्या चीज है आप याद कर लीजे जल्दी से क्या था था हमारा कि distance equals to product of two speed मतलब पहली speed अगर S है तो दूसरी कितनी है S plus 250 upon difference between two speed तो difference कितना हैगा 250 into difference between arrival time 30 minute है लेकिन बात तो आर में उरियन तो 1 by 2 आर हो जाएगा बात समझ मैं तो यहाँ पर क्या जाएगा 1 by 2 तो यह कितना हो जाएगा 1500 into अगर इसकी multiply करेंगे तो कितना जाएगा 500 और 500 इधर चला जाएगा तो 1500 into 500 equals to S square plus 250S तो यह मेरी quadratic equation बनेगी finally क्या quadratic equation बनने वाली है यहाँ पर S square plus 250S minus 750000 यह बनने वाली है बात समझ में आई तो यह बन गई मेरी quadratic equation और इसके बाद आपको पता है कि क्या करना होता है मतलब इसके दो factor ऐसे जिनका difference कितना है पलस का 250 तो इसके दो difference मैं देख लेता हूँ इसके दो factor एक तो 750 रहेगा और दूसरा कितना रहेगा 1000 बास समझ में ही लेकिन पलस का 250 चीए तो पलस का 1000 रहोगा और माइनस का 750 रहा होगा अब जब finally मैं answer दिखने वाला हूँ तो sign क्या करना पड़ेगा change त यह कितना हो जाएगा minus 1000 और माइनस में कभी speed होती नहीं है इसलिए जो original speed मतलब जो S की value यहां से आई तो S की value आई मेरी 750 km per hour लेकिन यह तो original है लेकिन यह जानना चाहता है during the journey जो कि क्या थी S plus 250 मतलब इसमें मुझे क्या add करना पड़ेगा 250 km per hour तो जब जाके मेरा answer कितना जाएगा 1000 km per hour यह कौन सी speed आजाएगी during the journey मतलब दो question आप से पूछता है कि find the speed in normal case और दूसरा पूछता है find the speed during the journey तो दोनों चीजों को हमने ध्यान में रखना है और question को solve करते हुई जरूर देखना है कि हम से क्या पूछा गया है during the journey पूछा गया है या in normal case speed पूछी गया clear है यह बात और question लें इस तरह के चलो देखते हैं आगे किस तरह के question हमारे सामने आते है तो चलिए next question देख लेते हैं क्या है बच्चे यह question तो आप खुद से solve करते हैं बहुत आसान सा question मुझे लग रहा है यह ठीक है कुछ ज्यादा खास question नहीं है same वो ही है जो अभी तक हम नहीं किया है काफी सारी practice हम यहां पर कर रहे हैं आप देख भी रहे हो continuously कि काफी सारे question मैंने आप लिये इस तरह के question है a car travel a distance of 840 km मतलब एक car है जिसने कितना distance cover करना है 840 km का distance cover करना है if the speed of the car is increased by 10 km per hour यह 10 km per hour more it takes 2 hours less to cover the same distance मतलब कह रहे है कि अगर उसकी speed पहले s थी s km per hour और अब कितनी कर दे 10 km per hour बढ़ा दे तो अब कितनी कर दे s plus 10 km per hour तो जो time का difference है जो time का difference है मतलब वो कितना आजाएगा 2 hours मतलब 2 घंटे कम लगेंगे इसका मतलब 2 hours का क्या आजाएगा difference the original speed of the car was मुझे original speed बतानी है तो बच्चे क्या यूज करूँ मैं है हापे इस question को बहुत आसान तरीके से solve करने के लिए क्या यूज करना है distance equals to product of 2 speed मतलब s into s plus 10 upon difference between 2 speed into difference between arrival time तो ये cut हो गया मेरा 5 times और 5 उदर जाके multiply हो जाएगा तो multiply हो जाएगा तो कितना बन जाएगा 4200 equals to s square plus 10s के लिए और यहां से मेरी जो final quadratic equation बनने वाली है वो आपको पता ही चल गया होगा s square plus 10s minus 4200 equals to 0 और बच्चे अगर मैं आपसे कहूं कि 4200 के 2 मुझे ऐसे 4200 के 2 factor ऐसे मुझे बता दीजे 4200 के जिनका difference कितना है plus का 10 तो 4200 का पहला जो factor आएगा वो आएगा 60 और दूसरा कितना आएगा 70 क्योंकि इनका difference कितना है 10 और plus का 10 कब होगा जब यह minus होगा और यह कितना होगा plus तो sign मुझे क्या करने पड़ेंगे change में बार-बार यही तो कर रहा हूँ तो यह कितना हो जाएगा 60 km per hour plus का और यह कितना हो जाएगा minus minus में कभी speed होती नहीं है तो जो s की value थी जो मतलब original speed थी वो कितनी थी 60 km per hour यह उसकी original speed है clear next question देखते हैं और भी अच्छे-च्छे question हम लेने वाले है next यह काफी अच्छा question है बहुत important question है भाई इस तरह के question आपके exam में बहुत आते हैं बहुत question इस तरह के आते हैं तो इसलिए ध्यान से समझना कि question क्या है a train reach a station at a certain time and a fixed speed मतलब दिखो उसे कुछ time लग रहा था T और उसकी कुछ speed थी fixed S अभी नहीं पता कितनी थी if the train had been 10 km per hour faster मतलब अगर train की speed 10 km per hour increase हो जाए 10 km per hour क्या हो जाए increase तो it would have taken 2 hours less than scheduled time तो अब इसका मतलब क्या हुआ कि इसे 2 hours कम लगने वाले है 2 hours क्या लगने वाले है less जो scheduled time था उससे 2 घंटे कम लगने वाले है आगे क्या कह रहा है and if the train were slower by 12 km per hour they would have taken 3 hours more मतलब कहने का यह है कि अगर उसकी speed 12 km per hour decrease हो जाए 12 km per hour क्या हो जाए decrease तो उसे अब 3 घंटे जादा लगने वाले हैं जाईर सी बात है speed कम हुई है तो time क्या होगा जादा तो क्या जानना चाहता है the length of journey यह आपको question इस तरीके से दिया गया है कि यहाँ पे आपको दो बार condition लगानी पड़ेगी एक बार पहला case है और दूसरी बार यह दूसरा case है तो पहले case में जब condition में लगाऊँगा तो क्या हो जाएगा distance equals to product of two speed अगर original speed S थी तो यह कितनी हो जाएगी S plus 10 upon difference between two speed into difference between arrival time arrival time कितना है 2 hours less तो यह तो पहली condition ही दूसरी condition के अगर बात की जाए तो दूसरी condition क्या हो जाएगी distance equals to product of two speed S into S minus 12 क्योंकि यह क्या होई है 12 km per hour decrease upon difference between two speed जो कि 12 होगा into difference between arrival time क्योंकि arrival time का difference कितना है यहाँ पे 3 hours तो अब देखो क्या हुआ कि यह भाई यह भी distance और यह भी distance है तो दोनों equally होगी दोनों equal है ना D, D तो equal है तो इन दोनों को मैंने equal put कर दिया, equate कर दिया इन दोनों को S, S plus 10 upon 10 into 2 equals to S, S minus 12 upon 12 into क्या जाएगा 3 देखो बच्चे बात एक है कि एक ही चीज हमने देखी और उसी से हमारे सारे question solve हो रहे है तो उस चीज को कभी भूलना नहीं तो यहाँ पर क्या हो जाएगा यह कट जाएगा, clear है बात आपको यह कितने time कर जाएगा यहाँ पर 4 times और यह कितने time कर जाएगा 5 times तो 4 की multiplier और 5 की इधर, तो कितना आजाएगा, यह 4s plus 40 equals to 5s minus 60, तो अगर यहाँ से मैं S की value निकालूं, तो S equals to कितना आजाएगा मेरा, 100 km per hour, तो यह क्या गई मेरी original speed, लेकिन वो क्या जानना चाहता है, distance, इसी तरीके से इस type के question होंगे, ध्यान दखना, यह एक बहुत बढ़िया type है, तो S की speed कितनी है, S की value कितनी आगई, 100 km per hour, तो S की value या तो आप पहली equation में पुट कर दो, बात तो एक ही है, मैं पहली equation में पुट करता हूँ, तो क्या हो जाएगा, 100 into, यह 100 plus 10 कितना हो जाएगा, 110 into 2, upon कितना आजाएगा, 10, यह 10 से इकट जाएगा, 10 times, और आगे जाके, जो हमारा अंसर आजाएगा, वो कितना आजाएगा, solve करके, 2200 किलो मेटर, multiply करती क्या जाएगा, 2200 किलो मेटर, तो जो जर्नी थी, जो distance थी जर्नी की, वो 2200 किलो मेटर की थी, या अगर आप यहाँ पे भी पुट करते, इस वाले में पुट करते, तो यहाँ पे भी आपका अंसर आता, 100 into, 100 minus 12, कितना हुआ, 88 into 3 divided by 12, तो यह कि जाएगा यहाँ पे 22 टाइम जाएगा, 2200, 22 into 100 कितना आजाएगा, 2200, तो हर जंगा से आपकी डिस्टेंस तो सेम ही आनी है, इसलिए मैंने यहाँ पे इसे एक्वल पुट किया था, इक्वेट किया था, यह काफी अच्छा कोशन था भाई, ओमी ते कोशन आपको समझ में जाओगा अच्छे से, ठीक है, चलिए, अब लेट और अरली के कोशन अगर आगे आएंगे तो हम देखते रहेंगे, लेकिन अभी के लिए हम लेट और अरली को थोड़ा सा फुल स्टोप लगाते हैं, और कुछ और नए कॉंसेप्ट समझते हैं, केलियर, चलिए, तो चलि ती फिक्स, मैं माल लेता हूँ, वो थी S km per hour, और इसे कुछ time लग रहा था T, if the train had been 6 km per hour faster, it would have taken 4 hour less, मतलब इसने कहा कि अगर वो अपनी speed को 6 km per hour increase कर देगा, तो जहाँ इसे पहुंचना है, आप पहुंचने में, अब इसे क्या लगेंगे, 4 hours कम लगेंगे, clear, आगे कह रह they would have taken 6 hour more than the scheduled time, the length of the journey, अब आगे अगला 2 case दिये हुए, case 1 तो यह हो गया हमारा, और case 2 क्या दिया गया है बच्चे, कि अगर speed 6 km per hour slower कर देता है, तो जहाँ इसे पहुंचना है, वहाँ पहुंचने में, 6 गंते जादा लगेंगे, और कह रहा है, find the distance, हमें distance बतानी है distance equals to, यहाँ पर मुझे पता है, distance equals to product of 2 speed, पहली speed S थी, तो अब कितनी कर दी, S plus 6, upon difference between 2 speed, into difference between arrival time, दूसरे case में क्या हो जाएगा, distance equals to product of 2 speed, मतलब S, S minus 6, upon difference between 2 speed, into difference between arrival time, 6 गंते का है यहाँ और 4 गंते का है, यह मेरे पास 2 equation बन गए, एक equation 1 और एक equation 2, दोनों equation क्योंकि distance तो same ही रहेगी, तो दोनों equation को हम लोग कर देते है, equate, equate करते हैं तो कैसे, S, S plus 6, into 4, divided by 6, equals to, क्या हो जाएगा, S, S minus 6, into 6, upon क्या हो जाएगा, 6, अब यह कट हो गया है, S से S कट हो गया, और जब 2 से कट करेंगे, यह 2 आएगा, और यह कितना आएगा, 3, अब जब solve करेंगे, तो क्या आजाएगा, 2S plus 12, equals to, 3S minus 18, तो बच्चे हैं से, S equals to कितना आजाएगा, S equals to आजाएगा, 30 km पर आर, इतना आजाएगा, क्या आजाएगा, 30 km पर आर, यह आजाएगी, original speed, लेकिन वो length जानना चारा है, जब नहीं, तो आप S को यहाँ पे put क into 36, into 4, divide by 6, यह हो गया 6 टाइप, इसे solve करके हमारा कितना आजाएगा, 720 km, बास समझ में ही बच्चे, तो length of journey कितनी है, 720 km, clear question, तो यह भी बहुत important questions थे, जो कि कहीं बार exams में आएगा है, एक एक टाइप के हम लोग काफी सारे question कर रहे हैं, उमीद है सारी चीज़े आपको clear ह हो रही होगी, आगे चलते हैं. 127, तो students आज की class में इतना ही है, thank you so much, please, अगर आप लोगों को lecture अच्छा लगे तो comment जरूर करें और like भी जरूर करें, ठेक है, अपना और अपनों का ख्याल रखे, thank you so much, मिलते हैं next lecture में.